नहुश्कार दोस्तों आप सभी दश्कों को सबसे पहले दशहरे की बहुत सारी शुपकामना है आप सभी का ये दीपावली का जो कनेक्टिंग पर्व है ये बहुत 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 बहुतीन तरीके से गुज़रे और आज की वीडियो में मैं आपके लिए रिवीव करने वाला हूँ नॉर्माकसिन आर्टी कैपसूल के बारे में वो सारी चीजें आपको बताने वाला हूँ जो आपके लिए as a customer, as a viewer जानना बहुत ज़रूरी है बोच्छों शुरुवात करते हैं Norma x99 के एक छोटे से de wh bigger सल्ड столько पर फ्रिक्ष्म CR के वो था करता कि आखिर नार्भ माउक्स ऑर्टी में कौन कौन सी दवाइयां होती नार्म सिनर्भ एक ब्रह डांड नेम है आखिर इसमें कौन-कौन सी दवाईयां होती है जो हमाई शेयर में जाने के बाद एक्च्वल में रिस्पॉंस करती है रिस्पॉंस करती है काम करती है उस्तों यह चार दवाउं का पॉपॉशन होता है पहला होता है रेविप्राजोल सोडियम यह इप्रार का प्रोटान सब्सक्राइब करते हैं अब सवाल उरता है दोस्तों कि आखिर ढाउल सिंडरम में डॉक्तर इसका है अब आप सुझ रहोंगे यह कौन सा नया वा गया आपको आसान तरफ करता दाथा हैं दोस्तों है इंटेस्टाइन में कोई समस्या है थाने को मूवमेंट में नहीं ला पाता है या फिर किसी बगार का बाउल में जो है इंफेक्शन है या कोई और समस्या है जिसके वज़े से हमें सिम्टम दिखते हैं जैसे कि हमारा हमेशा पेट फूला रहता है हमारा हमेशा गैस बना रहत है हमें पेट में अचानक से दर्द होता है एंथन के साथ दर्द होता है तो ऐसी स्थीदी में डॉक्टर इस दवा को अंग दवाओं के साथ में प्रयोग करते हैं यह तो हो गया इसका इस्तिमाल अब आई समझ लेते हैं कि आखिर नौर्मॉक्सिन आर्टी टेबर्ट किस तर अब सवाल उठता है कि यह दवा प्लेग्नेंसी में सेफ है नहीं है दोस्तों यह बिल्कुल भी सेफ नहीं है कोई भी डॉक्टर प्रयोग्सिक इस दवा का इस्तुमाल नहीं करता है और आखरी में डिसकस कर लेते हैं कि साइड एफेक्ट्स के बारे में उस्तों नौर्मासिन आटी का जो साइड इफक्स है वो होता है बलर इमेज आने कि अगर आप इसको आपको पूरी जानकारी आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो आपके लिए यूस्फुल रही हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर दें और पहली बार आए तो ये चैनल सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मैं जो बनाओ उसका अपडेट आप